नमस्कार वण इंडिया में आपका स्वागत है मेरा नाम अविनाश है आखरकार भारत को जीत मिल ही गई टीम इंडिया ने रोमांचक मुकाबले में अस्ट्रेलिया को हरा दिया तेरह रनों से टीम इंडिया ने तीसरे वुंडे मैच में धमाकेदार जीत हासिल की और इस जीत के हीरो हार्दिक पांडिया रहे जिनोंने नाबाद 92 रनों की पारी खेली वहीं रविंद्र जडेजा ने 66 रन बनाए भारत ने पहले बलेबाजी करते हुए अस्ट्रेलिया को जीत के लिए 303 रनों का टारगेट दिया था पर मेजबान टिम सब भी विकेट खोकर 289 रन ही बना सकी और भारत ने 33 रनों से मुकाबला जीत लिया इससे पहले टोस जीत कर कप्तान विराट कोहली ने बैटिंग करने का फैसला किया था शीखर दबं 27 गेंदों में 16 रन बना कर आउट हुए अच्छी बलेबाजी कर रहे शुमन गिल भी 33 रन बना कर पविलियन लोटते चले लागातार दो मुकाबले में फ्लॉप रहने वाले शोय सेयर ने तिसरे मैच में भी धोखा दिया महज 19 रन बना कर वो आउट हुए इसके बाद कप्तान विराट कोहली ने मोर्चा संभाला विराट कोहली ने लागातार दूसरे मैच में अड़श्य तक जड़ा उन्होंने 64 गेंदों पर अपना 50 पूरा किया हाला कि 78 गेंदों में विराट कोली 63 रन बना कर आउट हो गए उनको जोईश हैजल उट ने कैच आउट करवाया फिर हर्दिक पांडिया और रविंद्र जड़ेजा ने आतिशी पारी खेली रविंद्र जड़ेजा ने अस्टोलिया के खिलाब तिस्त्रे वंडे में हार्दिक पांडिया के साथ 6 विकेट के लिए 150 रनों की साजेदारी की 7 ही महज 50 गेंदों में उन्होंने 66 रनों की पारी भी बल्ले से खेली इस दोरान जड़ेजा के बल्ले से 5 चौके और 3 चके भी निकले पांडिया ने 76 गेंदों का सामना करते हुए 92 रनों की पारी खेली जिसमें 7 चौके और 1 चके शामिल थे भारत से 303 रनों के लक्षे का पीछा करने उतरी अस्ट्रुलिया की टीम को पहला जट का मारनस लबुशेन के रूप में लगा अलाकि कंगारू टीम के कप्तान आरन फिंच ने अच्छी बले बाजी किया और लगातार तिसरी बार 50 प्लस स्कोर किया आरन फिंच ने 82 गेंदों का सामना करते हुए 75 रनों की पारी खेली एलेक्स केरी 38 रन बनाकर रन आउट हो गए जबकि ग्लेन मैक्सवेल ने एक बार फिर से भारती गेंद बाजों की जम कर खबर ली 69 रन बनाकर मैक्सवेल बुमरा के शिकार बने भारत की तरब से नटराजन बुमरा ने दो-दो विकेट हासिल किये जबकि शारदुल ठाकुर ने तीन विकेट इस मुकाबले में लिये चुकि स्रीज पहले ही टीम इंडिया हार चुकी थी तो हाथ कुछ नहीं लगा प्लेयर अफ़ दा मैच कावर्ड मिला पांडिया को जबकि प्लेयर अफ़ दा स्रीज कावर्ड स्टीवन स्मीथ लेकर गए इस खबर में बस इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे है वन इंडिया के साथ